जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का GEN Z Learning GURU JI platform में। तो हम लोग कल भी बिहार दरोगा से रिलेटेड लगातार प्रश्नों को कर रहे हैं, प्रैक्टिस सेट प्रश्नों को कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों का एग्जाम जो है 17 दिसंबर को होने वाला है। तो उसी के अकॉर्डिंग देखते हुए हम जो है प्रैक्टिस सेट डेली करा रहे हैं। कल भी आप लोग की प्रैक्टिस जो है सुबह में मिलेगी, तो उस प्रैक्टिस सेट को जरूर देखिएगा, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से जो अधिकतर चांस बनते हैं कि प्रश्न जो है एग्जाम में आने की ज़्यादातर संभावनाएं है, क्योंकि ये जितने सारे प्रश्न आप लोगों को करा रहे हैं ये बीपीएससी के द्वारा प्रश्न पूछे गए हैं और बिहार एसआई का ही यह जो है प्रैक्टिस सेट है। तो इसे ध्यान से देखिएगा, जितना हो सके आप लोग ये इसे शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर हमेशा एजुकेशन से रिलेटेड ही प्रैक्टिस सेट कराए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं जो 44 प्रश्न है, माफ कीजिएगा 34 प्रश्न है कि वो प्रथम भारतीय कौन थे जो ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्य चुने गए थे। बहुत सुंदर सा प्रश्न है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन को हम लोग सही करेंगे, दादा भाई नौरोजी। यहाँ पे जो राइट आंसर बी होगा ये सही होगा। इसके सदस्य कौन थे, ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्य कौन चुने गए थे, तो उनका जो नाम था दादा भाई नौरोजी था। ओके, इसके बाद देखते हैं प्रश्न जो 35 प्रश्न है कि 18वीं सदी के स्वतंत्रता सेनानी वीरू पंड्या कट्टाबोम्मन किस वर्तमान राज्य में के थे। तो ये बताना है कि जो वीरू पांड्या है ये कट्टाबोम्मन ये किस वर्तमान राज्य से संबंधित है, जो 18वीं सदी के बारे में पूछा गया है। तो ये तमिलनाडु से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है, तो ये तमिलनाडु से रिलेटेड है। राइट आंसर यहाँ पे भी सही हो रहा है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, यहाँ पे जो 36 प्रश्न है कि वर्ष 1870 में भारतीय सुधार संघ के संस्थापक कौन थे। तो इसके संस्थापक एक केशव चंद्र सेन। जो भारतीय सुधार संघ थे इसके संस्थापक कौन थे, तो केशव चंद्र सेन थे। बी ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे देखिए 37 प्रश्न कि भारत सरकार के लिए बैंकर का काम कौन करता है। भारत सरकार के लिए बैंकर का काम भारतीय रिजर्व बैंक काम करता है। यहाँ पे जो आरबीआई है ये भारतीय रिजर्व बैंक, ये भारत सरकार के लिए बैंकर का काम करता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए यहाँ पे जो 38 प्रश्न है, 38 प्रश्न है कि प्रधानमंत्री जनधन योजना किससे रिलेटेड है। प्रधानमंत्री जनधन योजना, तो ये जो फाइनेंशियल सर्विस हो जाएगा, ये वित्तीय जो संस्था है इसी से रिलेटेड है प्रधानमंत्री जनधन योजना, जिसको फाइनेंशियल सर्विस के नाम से जानते हैं। ओके, नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे देखते हैं जो 39 प्रश्न है कि अधिनियम, यहाँ पे जो भारत में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था। तो ये जो है वो 2013 में भारतीय, भारत में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम को पारित किया गया था 2013 में। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा यहाँ पे जो 40 प्रश्न है कि एनआईटीआई आयोग के संदर्भ में टी का जो टी अक्षर है इसका आशय क्या होगा? तो इसका ट्रांसफॉर्मिंग, यहाँ पे जो राइट आंसर डी हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। टी का अर्थ क्या होगा? तो ट्रांसफॉर्मिंग होगा। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, यहाँ पे जो 41 प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा, अच्छा सा प्रश्न है ये। यहाँ पे जो 41 प्रश्न कर रहा है कि O C T R O I ये क्या चीज है, ये क्या चीज है? बहुत सुंदर सा ये प्रश्न है। तो ये जो है एक प्रकार का टैक्स है। ये क्या है? तो ये एक प्रकार का टैक्स है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, यहाँ पे जो 42 प्रश्न है, इनमें से कौन सा एक भारतीय बैंक नहीं है? तो इसमें जो, जो भारतीय बैंक जो है H S B C, H S B C जो है एक प्रकार का भारतीय बैंक नहीं है, ठीक है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। 43 प्रश्न देखते हैं। देखिए यहाँ पे 43 प्रश्न कर रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी योजना वर्तमान में सरकार की नहीं है। वर्तमान जो योजना है वह सरकार की कौन सी योजना जो है नहीं है। तो यहाँ पे जो आयुष है ये किसी प्रकार की योजना नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो राइट आंसर जो सी होगा ये सही हो रहा है। लेकिन जो अमृत स्वच्छ भारत और जनधन योजना ये भारत सरकार की योजना है। अब 44 प्रश्न देखिए कह रहा है कि पारसेक की मापन इकाई क्या है, मतलब पारसेक जो है किसका इकाई है, यूनिट है। ओके, तो ये पारसेक जो हो जाएगा ये लंबाई, यहाँ पे बात कीजिए, यहाँ पे तो कोई ऑप्शन ही देख नहीं दिया, लेकिन यहाँ पे हम लोग डी ऑप्शन को सही करें। लंबाई का मात्रक, लंबाई जो है पारसेक मापन इकाई दे रहा है, ठीक है। आयतन तो आपको मीटर की होगा, लंबाई का भी जो होगा यहाँ पे मीटर होना चाहिए, और घनत्व का तो आप लोग को पता है, और द्रव्यमान का मात्रक जो हो जाए यहाँ पे पारसेक मास का हो जाएगा, ठीक है, एम होता है। तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा, ठीक ना। नेक्स्ट प्रश्न पे हम लोग चलते हैं। यहाँ पे जो 45 प्रश्न है, 45 प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग पनडुब्बी में समुद्र स्तर के ऊपर की वस्तुओं को देखने में किया जाता है? तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन सही होगा, पारदर्शी, यह सही होगा, पारदर्शी का उपयोग किया जाता है। किसका? समुद्री स्तर के ऊपर के वस्तुओं को देखने के लिए किसका उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो पेरिस्कोप, माफ कीजिएगा दोस्तों, पेरिस्कोप यहाँ पे होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे पारदर्शी दिया गया है, उसका हिंदी हो जाएगा रूपांतरण। 46 अगर चलते हैं 46 नंबर प्रश्न पे, तो कार्य के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी बातें सत्य है? ध्यान दीजिएगा साथियों, आप लोगों को कुछ बता देते हैं कि जो भी ऑप्शन इस बार परीक्षा आएंगे, बिहार एसआई का जो परीक्षा होगा उसमें आप, आपको क्वेश्चन तो मिलेंगे कि लगेगा कि क्वेश्चन एकदम सही है, हम क्वेश्चन को पढ़े हैं, लेकिन उसमें ऐसे सटीक सटीक ऑप्शन रहेंगे जिसमें आप लोगों को कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा होगा। तो इसलिए ध्यान से देखिएगा, ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है।
तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है क्योंकि यह एक सदिश राशि है, ये बिल्कुल क्या है, इसमें से असत्य पूछा गया है क्योंकि कार्य जो है एक प्रकार का सदिश राशि नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे चलते हैं, 47 प्रश्न है कि उस बल का क्या नाम है जिससे पृथ्वी सब वस्तुओं को अपनी ओर खींचती है। तो बहुत अच्छा सा प्रश्न है, ग्रेविटी याद करना है आप लोगों को, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही पृथ्वी अपनी ओर किसी भी वस्तु को क्या करती है, आकर्षित करती है, उसको खींचती है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे चलते हैं, 48 प्रश्न है कि तरल पदार्थ के क्वथनांक पर, तरल पदार्थ के क्वथनांक पर जो है उसका तापमान जो टेम्परेचर होता है वह नियत रहता है, वह उसका टेम्परेचर क्या होता है तो नियत रहता है। 49 प्रश्न है कि एक दूसरे पर 120 डिग्री पर झुके दो दर्पण द्वारा कुल कितनी छवियां बनती है। तो कुल छवियां जो है कितनी बनती है तो दो बनती है। कितनी बनती है छवियां तो दो बनती है। 55 प्रश्न करें कि एक कप पानी में फैलने वाले खाद्य रंग की एक बूंद, इसका उदाहरण क्या हो सकता है। तो इसका उदाहरण जो हो जाएगा डी ऑप्शन से होगा विसरण, जिसको डिफ्यूजन के नाम से जानते हैं। एक कप पानी में फैलने वाले जो खाद्य रंग की एक बूंद होती है ये विसरण का क्या है, एग्जाम्पल है। 51 प्रश्न करें कि कौन सी प्रक्रिया से समुद्री जल से नमक प्राप्त किया जाता है। तो यहाँ पे जो है वाष्पन के द्वारा जो है समुद्री जल से नमक प्राप्त किया जाता है। राइट आंसर यहाँ पे सी सही हो रहा है। 52 प्रश्न करें कि जर्कोनियम का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है। तो इसका जो परमाणु द्रव्यमान होता है इक्यानवे पॉइंट ट्वेंटी टू, कितना होता है तो इक्यानवे पॉइंट ट्वेंटी टू। ओके, यहाँ पे चलते हैं 53 प्रश्न करें कि अमोनियम ऑक्जेलेट का रासायनिक सूत्र क्या है। अमोनियम ऑक्जेलेट का रासायनिक सूत्र क्या है तो इसका रासायनिक सूत्र हो जाएगा एन एच फोर का होल ट्वाइस यहाँ पे सी टू ओ फोर। इसे ध्यान से याद कीजिएगा, बहुत अच्छा सा ये प्रश्न है, अमोनिया ऑक्जेलेट प्रश्न पूछा भी गया है। आगे देखते हैं यहाँ पे जो 44 प्रश्न, माफ कीजिएगा 54 प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का अपरूप नहीं है। इनमें से कौन सा कार्बन का अपरूप नहीं है तो जो मीथेन हो जाएगा ये कार्बन का अपरूप नहीं है। राइट आंसर भी यहाँ पे सही होगा। यहाँ पे 55 प्रश्न है कि पोटेशियम परमैंगनेट का सूत्र क्या होता है। तो पोटेशियम परमैंगनेट का सूत्र के एम एन ओ फोर होता है। कितना होता है तो के एम एन ओ फोर होता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए यहाँ पे जो 56 प्रश्न है साथियों का है निम्नलिखित में से कौन सा एक मीठी महक वाला पदार्थ है। इसमें से तो मीठी महक वाला जो पदार्थ है उसका नाम हो जाएगा एस्टर। मीठी महक वाला पदार्थ कौन सा हो जाएगा तो एस्टर हो जाएगा। 57 प्रश्न कर रहा है कि क्लोरोफिल में क्या होता है। तो क्लोरोफिल में जो होता है मैग्नीशियम होता है। किसमें होता है क्लोरोफिल में क्या होता है तो मैग्नीशियम होता है। 58 प्रश्न है कि किस संघ में जीवों के संयुक्त पैर होते हैं। बहुत अच्छा सा प्रश्न है।
तो जीवों के जो संयुक्त पद होते हैं वो अर्थोपोडा में होते हैं। किसमें होते हैं? तो अर्थोपोडा में होते हैं। 59 प्रश्न ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे जो 59 प्रश्न है कि मानव शरीर का निम्नलिखित में से कौन सा भाग रक्त द्वारा शरीर के शेष भागों से लाई गई कार्बन डाइऑक्साइड का निष्कर्षण करता है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, वाई कोष्टिका जरूर याद कीजिएगा, यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो रहे हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, यहाँ पे सिक्सटी प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से रोग जल प्रदूषण से होते हैं? तो जल प्रदूषण से जो रोग होता है उसका नाम हो जाएगा हैजा और टाइफाइड। ये दोनों जो है ये जल प्रदूषण से रोग होते हैं। इकसठ प्रश्न देख लीजिए ध्यान से। इकसठ प्रश्न करें कि ईद उल फितर निम्नलिखित में से क्या दिखाई, क्या दिखने पर मनाया जाता है? ईद उल फितर क्या देखने पर मनाया जाता है? तो बहुत अच्छा सा प्रश्न है, आप लोगों को पता होगा, वर्धमान चंद्र। यहाँ पे जो वर्धमान चंद्र है इसको देखने पर ईद उल फितर मनाया जाता है। ठीक है, तो दोस्तों हम लोग इकसठ तक प्रश्न किए, कैसा लगा आप लोगों को ये क्लास जरूर कमेंट करके बताइएगा, जितना हो सके आप लोग इसे शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं सुबह में ऐसे ही धमाकेदार प्रश्नों के साथ, और सुबह का जो लेक्चर होगा सौ प्रश्नों के साथ होगा, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, आप लोग उसे जरूर देखिएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।